Hey guys, कैसे हैं आप लोग हुगा, I hope कि आप लोग काफी अच्छे हैं और आपकी exam के preparation भी बहुत अच्छे तरीकी से चल रही होगी आज हम बात करने वाले हैं difference between coercion and undue influence के बारे में जो की एक बहुत important topic है examination के point of view से तो चलिए फिर इसको discuss करते हैं विना समय बरबाद किये बड़ उसके पहले मैं कुछ चीज़ें बताना चाहूंगा चैनल के बारे में कि अगर आपको assignments चाहिए free of cost, अगर आप 40% discount पे हमसे notes खरीदना चाहते हैं यहां पर subscribe का button आपको दीख रहा है red color कस्य दिखेगा आपको उसको सबसे पहले subscribe करने ले रहा है पहला icon दबा देना है और उसके बाद फिर जो join का button है इसके उपर आपको click करना है तो यहां पर आपको सबसे पहली बात तो 24-7 WhatsApp support मिलेगा regarding your study और यह तब तक मिलता रहेगा जब तक कि आपकी study खतम नहीं हो जाती ठीक है ना पहला दूसरा है कि आपको assignment यहां पे free of cost मिलने वाले है assignment के लिए आपको एक रुपए भी charge नहीं किये जाएंगे और आपको notes जो है अगर आप खरीतना चाहोगे हमारे पास से तो वहां पे आपको 40% का discount भी मिल जाएगा So these are the benefits you will get if you will take our membership plan इसके अलावा में बताता चलूँ कि अगर आपको study जो है one by one करकी you know playlist wise करनी है जितनी भी सारी videos है one by one अगर आपको करनी है तो simple आपको करना क्या है Commerce पार्चला पेज पर जाने के बाद आपको playlist के उपर click करना है नीचे की तरफ आना है इगनु एमकॉम और बीकॉम नियू बीकॉम आपको दिखेगा इगनु बीकॉम नियू के आपको उपर अपको click करना है यहाँ पर बीकॉम का जो नया जो courses चल रहा है जिसमें आपका first year और second year और third year सारी के सारी playlist आपने यहाँ पे मिल जाएंगी बात किये हमारा जो की है कोर्शन और अंडिव इंफ्लेंस का difference सो कोर्शन का मतलब क्या होता है कोर्शन का मतलब होता है relation between the parties is not necessary portion का मतलब होता है दो लोगों के बीच में जो relationship होता है उसके पर हम यहाँ बात की जा रही है कि दोनों के बीच में जो लोगों के बीच में होता है है ना तो यह सबसे पहला difference है कि कोर्शन में कोर्शन में relationship जो है पार्टिस के बीच में होना जरूरी नहीं होता वट अंडिव इंफ्लेंस में relationship होना important है तभी वह आपको influence कर पाएगा राइट second point है concept is given under the threat of offense कोर्शन जो होता है वो एक तरीके से आपको you know threat दिया जाता है कि आपको यह काम करना ही होगा consent is given under the threat of an offense आप गोलते हो कि आप अगर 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 आप यह काम नहीं करोगे तो हो सकता है मैं आपके साथ कुछ offensive बरताओ करूं हो सकता है मैं आपके साथ कुछ गलत करूं तो इस case में आपको डर के मारे या थोड़ा सा डर के मारे हमें जो है consent अपना देना पड़ता है दूसरे हम caution कहेंगे यहां पर किसी भी तरह करने की कोशिश करते हो consent is obtained by dominating the will यहां पर जो विल है उसको एक तरीके से इंवल्स फिजिकल फॉर्स और थ्रेट इंवाल्व होता है मतलब आप किसी को धंकी देते हो कि अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो मैं आपके साथ ऐसा कर सकता हूं फॉर्शन के case में अंडिव इंफ्लॉएंस में इट इंवाल्स मोरल प्लेजर यहां पर लेकिन ऐसा नहीं होता यहां पर प्लेजर यहां पर इंवाल्व होता है ठीक है ना फॉर्ट पॉइंट है इट में मॉव फ्रॉम इवन इस टेंजर अट में बी अगेंस दव्ड़ॉ इसके अब कर सकता है यह हो सकता है उसके यह चीज़े जो है वह जा सकती है और कोई एक person, a person whose welfare is the promissor is interested, जिसमें promissor के welfare contrast होगा, उसको नुकसान पहुचाया जा सकता है, coercion के case में, undue influence में, it is employed by the party to the contract, undue influence जो है, वो एक तरीके से employed किया जाता है, party के दौरा contract के तहल, suppose मैं किसी को पहचानता हूँ, मैंने कहा कि ठीक है, आप अगर इस contract पर sign करते हैं, तो मैं आपको आपकी उससे मुलाफात करवा दोंगा, बला-बला, कुछ भी वहाँ पर हो सकता है, तो यहाँ पर जो चीजें employ हो रही है, वो party जो है employ कर रहा है, एक तरीके से influence को वो create कर रहा है, ताकि contract जो है, वो contract जो है, उसमें एक तरीके से वो उसको इसको इस्तमाल करता है, है न, it is employed by the party to the contract, contract में इस्तमाल किया जाता है undue influence को employ करके, किसके द्वारा, party के द्वारा, ठीक है न, I hope को समझ में आ रहा होगा, मैं मुझे सही शब्द नहीं मिल रहे हैं, ताकि मैं आपको समझा पाऊं, तो यह issue हो जाता है कभी-कभी, I hope की clear हो गया, in case of any doubt, you can ask me in the comment section, तो when the contract is avoided, जब contract avoid कर लिया जाता है, coercion के case में, and any benefit received has to be restored और refunded, तो जब भी contract को avoid कर दिया जाता है, coercion के case में, तो वहाँ पर जो भी benefit आपको पहले मिले हैं, उस contract के तहित, वो पैसे आपको वापस करने पड़ेंगे, आपको restore या पर refund आपको करना होगा, अगर आपको coercion के case में, contract के benefit अगर आपको मिले हैं, तो लेकिन, लेकिन undue influence के case में, when the contract is avoided, जब contract को avoid किया जाता है, it is at the discretion of the court, to direct the aggrieved party to restore or defend the benefit received, तो यहाँ पर आप खुद से कुछ क्लेम नहीं कर सकते, court चाहे तो यहाँ पर आपको आदेश दे सकती है, कि आप जो हो जांदर के, जो भी aggrieved party को जो भी benefit मिले हैं, आप उस benefit को वापस कर दो, aggrieved party को यह बात बो नहीं जा सकती है, but by the court, ऐसा नहीं कि आपने जाकर के बोला और आपको पैसे वापस मिलगे, यह possible नहीं है, जो discretion होगा, वो court का होगा, और वो direct कर रही aggrieved party को, ताकि वो जो हो जो भी benefit उसको मिले हैं, वो उसको बावपस कर दे, आप खुछ से claim यहाँ पर नहीं कर सकते हो, so these are the five differences between the courtion and undue influence, I hope कि आपको यह वीडियो काफी पसंद आया होगा, छोटा था लेकिन बहुत important सा, अगर आपको पसंद आया है वीडियो तो प्लीज लाइक, कमेंट और शेयर करें, मिलता एक लिए वीडियो में अपना ख्याल रखें, बाबाई, थाइक्यू,